दोस्तों, हमें हमेशा असेंबल एलईडी टीवी के अंदर कॉम्बो मदरबोर्ड देखने को मिलता है, चाहे वो 24 इंच टीवी हो या 32 इंच। अगर 32 इंच टीवी हुआ तो इस प्रकार का 32 inch LED TV combo motherboard देखने को मिलता है। अगर 24 इंच या 20 इंच का टीवी हुआ तो इस प्रकार का कॉम्बो मदरबोर्ड हमें देखने को मिलता है, क्योंकि ये बहुत ही सस्ते होते हैं और मार्केट से बहुत ही आसानी से मिल भी जाती है। समस्या भी बहुत सारे देखने को मिलता है, यानी कि प्रॉब्लम्स। तो आज की इस वीडियो में आपको ऐसा पांच कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आपको जब रिपेयरिंग करोगे उस समय ज़रूरत पड़ेगी। हम लगभग चार साल से रिपेयर कर रहा हूं LCD LED TV और इसके दौरान हमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स इस टाइप का कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर देखने को मिलता है, सभी प्रॉब्लम्स के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, वो कौन कौन सा प्रॉब्लम्स और अगर आपको भी सेम प्रॉब्लम्स आएंगे तो आपको कहाँ पे कौन सा चीज़ को चेक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको जो प्रॉब्लम का मेन सोर्स आपको पता चलेगा और जैसे ही आपको मेन सोर्स पता चलेगा प्रॉब्लम का, आप बहुत ही आसानी से उसको रिपेयर कर पाओगे। देखिए दोस्तों, हमारे लिस्ट में सबसे पहला जो प्रॉब्लम है कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर देखने को मिलता है वो फुल डेड प्रॉब्लम, यानी कि जब आप इसके अंदर पावर दोगे तो आपको किसी प्रकार में कोई भी रिस्पॉन्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे टीवी के अंदर से, चाहे वो रेड इंडिकेटर हो, चाहे वो सेंसिंग प्रॉब्लम हो, सब कुछ आपको डेड मिलेगा, फुल डेड, मतलब कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, उसको बोला जाता है फुल डेड। अगर आपके असेंबल टीवी के अंदर कॉम्बो मदरबोर्ड लगा हुआ है और उसके अंदर फुल डेड प्रॉब्लम आपको मिल रहा है तो आपको जो चेक करना पड़ेगा इस जगह पर, यानी कि पावर सप्लाई सेक्शन पर आपको चेक करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा 32 इंच का कॉम्बो मदरबोर्ड है, इसका पावर सप्लाई सेक्शन यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ पे देख सकते हो ये जो ट्रांसफार्मर है, इस ट्रांसफार्मर का इस पार। तो मैं आपको और भी अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो एक छोटा सा लाइन दिया हुआ है, तो इधर से लेकर इधर से लेकर इधर तक हमारा जो है पावर सप्लाई सेक्शन है। यहाँ से हमारा एसी सप्लाई इनपुट होगा और यहाँ पे एसी सप्लाई इनपुट हो जाने के बाद रेक्टिफाई होके हमारा जो वोल्टेज आउटपुट होगा यहाँ से, यह हमारा मेन जो आउटपुट सप्लाई यहाँ पे आपको मिलेगा जो कि 12 वोल्ट होता है। ठीक उसी प्रकार से अगर हम 24 इंच टीवी के अंदर जो कॉम्बो मदरबोर्ड इस्तेमाल किया जाता है उसके अंदर अब हम देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ से एक लाइन, और इस लाइन का इस पर जो है हमारा पावर सप्लाई सेक्शन है। अगर आपको फुल डेड कोई भी प्रॉब्लम मिले इस तरह का कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर तो आपको इस पावर सप्लाई सेक्शन को चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको इस जगह पर ये देख सकते हो, ये जो हमारा सेकेंडरी सेक्शन का मेन पावर सप्लाई का सोर्स है, यानी कि यहाँ पे जब तक हमारा ट्वेल्व वोल्ट नहीं आएंगे आगे का काम जो है नहीं होगा। इसलिए चाहे आपके पास इस तरह का 24 इंच का कॉम्बो मदरबोर्ड है या 32 इंच का कॉम्बो मदरबोर्ड है, उसके अंदर आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे 12 वोल्ट, यानी कि इस साइड अगर देखने जाएंगे नीचे भी लिखा होता है 12 वोल्ट, यहाँ पे देख सकते हो। जब तक आपको यहाँ पे 12 वोल्ट देखने को नहीं मिलेंगे तब तक हमारा ये जो मदरबोर्ड जो है काम नहीं करेगा, आपको फुल डेड का प्रॉब्लम मिलेंगे।
तो जैसे ही आपको फुल डेड का प्रॉब्लम मिलेगा तो आपको सबसे पहले यानी कि 90 परसेंट चांसेस रहता है इसका पावर सप्लाई सेक्शन में ख़राब हुआ है। पावर सप्लाई सेक्शन के अंदर क्या क्या ख़राब होता है ये भी आप जान लीजिए, ताकि जब आप रिपेयरिंग का काम करोगे उस समय आपको ज़्यादा दिक्कत का सामना ना करना पड़े। देखिए दोस्तों, मैक्सिमम टाइम यानी कि 90 परसेंट जो चांसेस रहता है वो हमारा ये जो रेगुलेटर आईसी है उसके साथ साथ ये जो हमारा मॉसफेट है ये ख़राब हो जाता है। मैक्सिमम टाइम जब भी आपका वोल्टेज ज़्यादा हो या कम हो, सबसे ज़्यादा आपको इसी पर ही प्रॉब्लम हमें देखने को मिलता है। तो सबसे पहले ये आपको चेक करना पड़ेगा। उसके बाद दूसरा सबसे ज़्यादा जो चीज़ ख़राब होती है पावर सप्लाई के अंदर वो हमारा रेक्टिफायर डायोड। ये रेक्टिफायर फुल वेव रेक्टिफायर देख सकते हो लगा हुआ है। ये चार डायोड एक साथ कंबाइन करके यहाँ पे रेक्टिफायर बना के यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। तो एक बार अगर बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज आ जाए आपके टीवी के अंदर तो सबसे ज़्यादा चांसेस होता है फ्यूज़ ख़राब होना, फ्यूज़ के बाद ये ख़राब हो जाना। और अगर ये सारी चीज़ ठीक है तो आपको 100 परसेंट श्योरिटी के साथ आपको ये दोनों चेक करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये ख़राब हो जाएंगे तो ये भी ख़राब हो जाएगा, अगर ये ख़राब हो जाए तो ये भी ख़राब हो जाएगा। यानी कि ये जो दोनों कंपोनेंट्स है ये एक साथ ख़राब होता है, क्योंकि यहाँ पे अगर थोड़ा सा भी ओवर वोल्टेज या ओवर लोड हो जाए तो इन दोनों ही जल्दी ख़राब हो जाता है। और पावर सप्लाई सेक्शन को रिपेयर करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन रहता है। पहला ऑप्शन है कि आपको इस पावर सप्लाई सेक्शन को मॉडिफाई करना पड़ेगा कोई एक्सटर्नल मॉड्यूल लगा के, यानी कि जो हमारा पावर सप्लाई मॉड्यूल मिलता है उसको लगा के आप इसको मॉडिफाई करके ठीक कर सकते हो। दूसरा जो ऑप्शन आपके पास रहता है वो एक्सटर्नल पावर सप्लाई सेक्शन लगा के आप भी रिपेयर कर सकते हो। और कैसे एक्सटर्नल पावर सप्लाई लगाया जाता है मैं पिछले वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाया था एक पावर सप्लाई इंस्टॉल करके, तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा, आपको पूरा का पूरा नॉलेज हो जाएगा कि कैसे एक एक्सटर्नल पावर सप्लाई को कॉम्बो motherboard के अंदर इंस्टॉल करके पावर सप्लाई सेक्शन का प्रॉब्लम को ठीक किया जाता है। अगर हम दोस्तों इस 24 इंच कॉम्बो motherboard की अगर बात करें तो आपको भी यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे डायोड देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हमारा यहाँ से 230 वोल्ट एसी इनपुट होगा, उसके बाद यहाँ पे हमारा फ्यूज, फ्यूज के बाद कुछ फिल्टर कॉइल लगा हुआ है और एमओबी वगैरह लगा हुआ है। वो सारे के सारे सेफ्टी के हिसाब से लगाया जाता है ताकि हमारा जो वोल्टेज यहाँ पे करंट आएंगे, एसी सप्लाई आएंगे, उसके अंदर जो भी नॉइज़ होगा उसको रिमूव करने के लिए यहाँ पे फिल्टर वगैरह लगाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो चार डायोड जो कि रेक्टिफायर का काम करता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए। उसके बाद हमारा हमारा मेन फिल्टर कैपेसिटर यहाँ पे लगाया जाता है। तो कहीं कहीं बार हमें ये जो फिल्टर कैपेसिटर है ये भी ख़राब मिलता है और सबसे ज़्यादा जो 90 परसेंट हमें ख़राब मिलता है ये हमारा मॉसफेट। और मॉसफेट के साथ साथ ये जो ड्राइवर आईसी लगा हुआ है छः पिन का, ये भी ख़राब हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा हमारा जो 24 इंच टीवी के अंदर ये बॉडी इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये 24 इंच टीवी के लिए बेस्ट है। इसका बैकलाइट सब कुछ भी बेस्ट है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि अपने 24 इंच टीवी के अंदर ये मदरबोर्ड को लगाना तो भी आप लगा सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आप 32 इंच टीवी के अंदर ये मदरबोर्ड लगाना चाहते हो तो भी आप लगा सकते हो, लेकिन जो इसका परफॉर्मेंस आपको कम देखने को मिलेंगे क्योंकि इसका जो पावर रेटिंग है बहुत ही कम है। दोस्तों अगर हम बात करें दोनों मदरबोर्ड की तो यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंजेस है, जैसे कि पोर्ट की अगर बात करें तो पोर्ट में थोड़ा सा फर्क है और उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए थोड़ा वाट का फर्क है, यानी कि ये हमारा ज़्यादा वाट का है और ये हमारा कम वाट का है। अगर मान लीजिए 24 इंच टीवी के अंदर आप दोनों मदरबोर्ड को लगा सकते हो, लेकिन अगर पोर्ट की बात करें ये 24 इंच टीवी के लिए स्पेशली बनाया गया है। तो ये था दोस्तों हमारा पहला प्रॉब्लम जो कि हमें इस टाइप का यूनिवर्सल टीवी मदरबोर्ड के अंदर ज़्यादातर देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो दूसरा प्रॉब्लम देखने को मिलता है इस टाइप का यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर वो है स्टैंड बाय प्रॉब्लम। और स्टैंड बाय प्रॉब्लम के पीछे बहुत सारे कारण रहता है। सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा हमें जहां पे जितना वोल्टेज मिलना चाहिए, ये जो आप आईसी देख रहे होंगे बायस आईसी, इसके अंदर वोल्टेज, उसके बाद प्रोसेसर को जाने वाला वोल्टेज, उसके बाद रैम को जाने वाला वोल्टेज, सारे वोल्टेज चेक करने के बाद आपको एक डिसाइड करना पड़ेगा कि कहीं पे भी अगर आपको वोल्टेज मिसिंग मिले या कम मिले ज़रूरत से तो आपको स्टैंड बाय का प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। ये होता है पहला कारण। और दूसरा कारण जो दोस्तों स्टैंड बाय का प्रॉब्लम का वो है मेन आईसी खराब हो जाना। ज़्यादातर समय दोस्तों हमें जब स्टैंड बाय का प्रॉब्लम हमारे पास रिपेयर होने के लिए आते हैं तो हमें ज़्यादातर जो ये मेन आईसी खराब मिलता है, खास करके कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर जो यूनिवर्सल टाइप का होता है। और दूसरा हमारा ओरिजिनल मदरबोर्ड होता है टीवी का, उसके अंदर कोई वोल्टेज मिसिंग हो जाने के वजह से स्टैंड बाय का प्रॉब्लम मिलता है। इसलिए सबसे पहले आपको जो बेसिक वोल्टेजेस होता है, चाहे इस टाइप का मदरबोर्ड हो या इस टाइप का मदरबोर्ड हो, बेसिक वोल्टेज आपको सबसे पहले चेक करना पड़ेगा। जहाँ पे जितना वोल्टेज मिलना चाहिए वहाँ पे उतना वोल्टेज आपको प्रोवाइड कराना पड़ेगा। और वोल्टेज सारे जगह पे मेजरमेंट करने के बाद अगर आपको लग रहा है कि सभी जगह पे सारे वोल्टेज मौजूद है फिर भी हमें स्टैंड बाय का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो मेन आईसी है वो बर्न हो चुका है। अगर आपको सीधे सीधे खाली आंखों में दिख जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो कई बार ऐसा भी होता है कि हमारा जो मेन आईसी है वो इंटरनली जो बर्न हो जाती है, आपको बाहर से देखने को नहीं मिलता है। तो उस सिचुएशन में पर भी आपको जो मेन आईसी रिप्लेस करना पड़ेगा। और ये जो मेन आईसी है आपको मार्केट से मिल जाती है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कीमत हो जाती है। इसलिए हम लोग क्या करता हूँ कि इस आईसी के जगह हम लोग पूरा मदरबोर्ड को ही बदल देता हूँ, क्योंकि मदरबोर्ड का दाम बहुत ही कम होता है अकॉर्डिंग टू इस आईसी का। तो ये दोस्तों हमारा सेकंड जो प्रॉब्लम है, मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम इस टाइप का यूनिवर्सल टीवी मदरबोर्ड के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों तीसरी जो प्रॉब्लम है उसको बोला जाता है लो इंडिकेटर प्रॉब्लम। आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि जब आप लोग कोई भी टीवी के अंदर स्टैंड बाय का प्रॉब्लम होता है और जैसे ही स्टैंड बाय से आप रिलीज करोगे टीवी को तो हमारा जो लाइट होता है वो थोड़ा सा कम हो जाता है, उसको बोला जाता है लो इंडिकेटर प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम ज़्यादातर न्यू मदरबोर्ड को इंस्टॉल करते वक्त आता है। दोस्तों मान लीजिए आपके टीवी के अंदर इसी टाइप का मदरबोर्ड लगा हुआ है, लेकिन आपका जो मदरबोर्ड का नंबर है ये थोड़ा सा अलग है। तो जब आप इस मदरबोर्ड के इंस्टॉल करोगे तो अगर दूसरे नंबर का मदरबोर्ड आप इंस्टॉल करने जा रहे हो किसी टीवी के अंदर जिसके अंदर सेम मदरबोर्ड नहीं लगाया होता, उस समय क्या होता है कि हमारा जो सेंसर का कनेक्शन होता है वो सही नहीं किया रहता है, तो उसके वजह से ही हमारा जो लो इंडिकेशन का प्रॉब्लम है वो देखने को मिलता है। ये हमारा पहला कारण। और अगर आपके टीवी के अंदर पहले से ही कोई मदरबोर्ड लगा हुआ है और उसके अंदर अचानक आपको लो इंडिकेशन का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो उसका मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो पावर सप्लाई सेक्शन है वो सही से काम नहीं कर रहा है और हमारा मेन जो कैपेसिटर है ये मेन कैपेसिटर वीक हो चुका है। तो उस सिचुएशन में आपको इस मेन कैपेसिटर को रिप्लेस करने से ये प्रॉब्लम हमारा ठीक हो जाएगा, चाहे आपके पास 24 इंच का मदरबोर्ड हो या 32 इंच का मदरबोर्ड हो, आप इसको रिप्लेस कर दोगे तो आपका जो है टीवी ठीक हो जाएंगे, लो इंडिकेशन प्रॉब्लम। उसके बाद दोस्तों हमारी जो तीसरी मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम जो कि इस टाइप का LED TV combo motherboard के अंदर देखने को मिलता है वो है 12 volt okay but dead problem. तो जब भी हमारे पास कोई भी टीवी रिपेयरिंग होने के लिए आते हैं और उसके अंदर इस टाइप का मदरबोर्ड लगा होता है लेकिन वो डेड कंडीशन में होता है, तो जब हम लोग उसको रिपेयर करने के लिए सभी वोल्टेज को मेजरमेंट करता हूँ तो मुझे देखने को मिलता है कि हमारा जो मेन कैपेसिटर जो सेकेंडरी सेक्शन का मेन पावर सप्लाई है, यानी कि जहाँ पे हमें 12 वोल्ट मिलना चाहिए वहाँ पे 12 वोल्ट मिल रहा है, लेकिन फिर भी हमें टीवी के अंदर कोई भी इंडिकेटर नहीं जल रहा है, कोई भी रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि हमें डेड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो उस सिचुएशन में दोस्तों आपको सबसे पहले हमारा यहाँ पे एक छोटा सा रेगुलेटर लगा होता है 6 पिन का और उसके साथ साथ 5 पिन का, तो आपको दोनों जो आईसी को है आपको चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए 5 पिन का हमारा आईसी लगा हुआ है और मैंने एक वीडियो के अंदर ये 5 पिन आईसी के बारे में और 6 पिन आईसी के बारे में पूरा एक्सप्लेन करके रखा हूँ कि ये आईसी क्यों और कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, सब कुछ आपको जानने को देखने को मिल जाएंगे। तो आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हो और आपको इसके बारे में पूरा जो नॉलेज है आपको मिल जाएंगे। ये जो 5 पिन आईसी है दोस्तों ये स्टेप डाउन वोल्टेज रेगुलेटर होता है और इसके वजह से ही अगर ये खराब हो जाए तो उस समय आपको 12 वोल्ट तो प्रेजेंट मिलेंगे आपके मदरबोर्ड के अंदर, लेकिन फिर भी आपका जो टीवी है वो डेड कंडीशन में रहेगा। अगर हम इस 24 इंच कॉम्बो मदरबोर्ड की बात करें तो इसमें भी सेम है, यानी कि इस टाइप का जितने भी कॉम्बो मदरबोर्ड होता है सेम टू सेम आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और जो कंपोनेंट्स खराब होने की बात करें तो वो भी सेम टू सेम होता है। तो यहाँ पे देखिए 5 पिन का आईसी जो लगा हुआ है तो ये खराब हो जाने की वजह से हमारा 12 वोल्ट ओके होने के बाद भी डेड प्रॉब्लम देखने को मिलता है। उसके साथ साथ यहाँ पे सिक्स पिन का जो आईसी है, ये आईसी खराब हो जाने के वजह से भी यही सेम प्रॉब्लम हमें देखने को मिलता है। और ये जो रेगुलेटर है दोस्तों, स्टेप डाउन सिक्स पिन का रेगुलेटर, ये रेगुलेटर बेसिकली फाइव वोल्ट जो सेंसिंग वोल्टेज होता है उसको ड्राइव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये 24 इंच टीवी के अंदर मैंने बताया, 24 इंच मदरबोर्ड के अंदर। अगर 24 इंच मदरबोर्ड के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए सिक्स पिन का आईसी जो है, जो कि 5 वोल्ट जो हमारा रेगुलेटर सेक्शन होता है वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर भी देखिए अब यहाँ पे बहुत ही छोटा कर दिया है, कितना छोटा देखिए, आपको खाली आंख में देखना बहुत ही मुश्किल हो जाती है। अगर ये छोटा सा आईसी भी खराब हो जाए ना तो आपको डेड प्रॉब्लम आपके टीवी के अंदर देखने को मिलेंगे 12 वोल्ट ओके होने के बाद भी। अगर आपको 12 वोल्ट ओके है तो आपको मान लेना पड़ेगा कि आपका पावर सप्लाई सेक्शन सही है, आपका जो ड्राइवर सेक्शन है वो खराब हुआ है। तो ये दोस्तों हमारा चौथा प्रॉब्लम है जो कि सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है इस टाइप का कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर। उसके बाद दोस्तों आखिरी जो मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम हमें इस टाइप का मदरबोर्ड के अंदर देखने को मिलता है वो पैनल सप्लाई वोल्टेज मिसिंग। यहाँ पे देखिए पैनल के साथ कनेक्शन करने के लिए कुछ यहाँ पे जैक दिया गया है, इसको बोला जाता है एलवीडीएस केबल कनेक्शन का जैक। ठीक उसी प्रकार से हमारा इस 24 इंच मदरबोर्ड के अंदर भी सेम टाइप का ये देख सकते हो जैक लगा हुआ है, इसको भी बोला जाता है एलवीडीएस केबल कनेक्शन जैक। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक छोटा सा आईसी दिया हुआ है, तो इस आईसी के द्वारा ही हमें इस केबल के अंदर यानी कि इस जो कनेक्टर है इस कनेक्टर के अंदर मेन पावर सप्लाई आता है पैनल में जाने के लिए। तो हमें इस टाइप का मदरबोर्ड के अंदर जो यूनिवर्सल मदरबोर्ड होता है उसके अंदर जंपर लगा होता है 5 वोल्ट और 12 वोल्ट के लिए, और 5 वोल्ट और 12 वोल्ट को अपने पैनल के अंदर जाने के लिए यानी कि पैनल के अंदर देने के लिए ये जो दो आईसी लगाया जाता है, अगर ये दो आईसी के अंदर ये भी खराब हो जाए तो आपके पैनल के अंदर जो है मेन जो पावर सप्लाई है वो नहीं पहुंचता है, जिसके बाद हमें टीवी के अंदर नो डिस्प्ले का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। लेकिन हमें जो है साउंड वगैरह ओके मिलता है, उसके साथ साथ हमारा जो इंडिकेटर है वो भी सही सलामत देखने को मिलता है, लेकिन हमें डिस्प्ले पर कोई भी पिक्चर्स देखने को नहीं मिलता है। उसका कारण दोस्तों ये हमारा आईसी जो है खराब हो जाती है, ये जो हमारा कंपोनेंट्स है दोस्तों ये खराब हो जाती है। तो यहाँ पे ठीक अगर हम बात करें, यहाँ पे देख सकते हो दो लगा हुआ है, ये फाइव वोल्ट और ट्वेल्व वोल्ट के लिए, अगर दोनों में से एक भी खराब हो जाए तो आपको नो डिस्प्ले का प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यही था दोस्तों मोस्ट फाइव कॉमन प्रॉब्लम इस टाइप का यूनिवर्सल कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर हमें देखने को मिलता है। मुझे आशा है कि दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारे ऐसा इन्फॉर्मेशन मिला है जो कि आप लोगों को अब तक आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और अगर इसी प्रकार का और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ा रहिए। तो हम नेक्स्ट वीडियो में और भी इससे अच्छा वीडियो लेकर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.